भागो भागो, वो आ गई kichkandi, भागो सब अपनी जान बचाओ।
यहाँ से भाग जाओ वरना तुम सब मरोगे।
kichkandi कहाँ है? वो कहीं दिख नहीं रही है।
मैं यहीं पर हूँ, तुम लोगों के आसपास। यदि अपनी जान बचाना चाहते हो तो यहाँ से भाग जाओ।
अरे भाइयों, घबराओ नहीं, हमारे गांव में कोई kichkandi नहीं है। मुझे लगता है कोई हमें जानबूझ के डराना चाहता है।
यदि ऐसी बात है तो वो कौन है जो हमारी तरफ आ रही है?
अरे वो kichkandi नहीं है, कोई इंसान है। रुको, अभी मैं उसे पकड़ कर यहाँ लाता हूँ।
वह व्यक्ति धीरे धीरे kichkandi के पास जाता है, लेकिन अंधेरा होने के कारण उसे कुछ दिखाई नहीं पड़ता है।
ये तो कोई इंसान लग रहा है। अरे ये कोई kichkandi नहीं है, तुम लोग डरो मत।
जैसे ही वह व्यक्ति kichkandi से ना डरने की बात कर रहा था, तभी kichkandi उसका सर काट देती है।
आ...
भागो भागो, kichkandi यहाँ आ गई है, हमें यहाँ से भागना होगा।
kichkandi को देखकर सभी गांव वाले पूरी रात इधर उधर भागते रहते हैं। कुछ समय बाद रात गुजर जाती है और सुबह हो जाती है।
अरे भाइयों, ऐसा कब तक चलेगा? हमारे गांव के कई लोग यहाँ से भाग चुके हैं।
सुनो भाइयों, उस kichkandi ने हमारे गांव के एक और सदस्य को मार दिया, उसकी लाश जंगल में दिखा है।
क्या हमें कुछ ना कुछ करना ही होगा, नहीं तो जो भी गांव वाले यहाँ बचे हैं वह सब मारा जाएगा।
अरे भाइयों, bhoot वूत कुछ नहीं होता है, सब बकवास वाली बातें हैं।
तुम ये सब मत बोलो, यदि kichkandi तुम्हारी बातें सुन ली तो तुम भी मारे जाओगे।
मैं नहीं मानता किसी kichkandi को।
हे भगवान, हमारी गांव को किसकी नजर लग गई है?
kichkandi के कारण सभी लोग बहुत परेशान रहते हैं, क्योंकि पिछले एक साल से गांव में कोई ना कोई मारा जा रहा था। तुम सब घबराओ नहीं, मैं एक बाबा को जानता हूँ, उनकी मदद से हम सब kichkandi को भगा देंगे।
गुप्ता जी आज तो मैं बहुत बोर हो रहा हूँ। मिश्रा जी बोर तो मैं भी हो रहा हूँ, लेकिन क्या किया जाए? गुप्ता जी क्यों ना हॉरर गेम्स खेला जाए। हाँ मिश्रा जी आपने बिल्कुल सही कहा, चलिए हॉरर गेम खेलते हैं। गुप्ता जी और मिश्रा जी पीसी में हॉरर गेम खेलने लगते हैं, लेकिन तभी गुप्ता जी के मोबाइल में बाबा का फोन आता है। हाँ बाबा। ठीक है बाबा, मैं और मिश्रा जी आपके पास आते हैं। क्या हुआ गुप्ता जी? मिश्रा जी बाबा हमें जल्द से जल्द आश्रम बुला रहे हैं। अचानक बाबा इतनी रात को हमें आश्रम क्यों बुला रहे हैं? मिश्रा जी वो तो मुझे भी नहीं पता है, अब वहां जाने के बाद ही पता चलेगा ना। गुप्ता जी और मिश्रा जी तुरंत आश्रम की तरफ चल देते हैं। कुछ ही समय में दोनों आश्रम पहुंच जाते हैं। प्रणाम बाबा।
गुप्ता जी और मिश्रा जी तुम आ गए। मैं एक काम सौंप रहा हूँ, उसे पूरा करना है तुम्हें।
कैसा काम है बाबा, हमें बताएं।
गुप्ता जी इनसे मिलो, ये है मुच्छर सिंह, और मुच्छर सिंह ये है गुप्ता जी और मिश्रा जी, जिनके बारे में मैंने आपको बताया था।
बाबा ये दोनों तो छोटे बच्चे हैं, क्या ये हमारी मदद कर पाएंगे?
मुच्छर सिंह ये बच्चे नहीं, ये दोनों बहुत ही खूंखार जानवर हैं।
गुप्ता जी हम दोनों खूंखार जानवर हैं क्या? अरे मिश्रा जी बाबा हमारी तारीफ कर रहे हैं, तुम चुप रहो।
मुच्छर सिंह तुम घबराओ नहीं, ये दोनों जंगली छछूंदर है, उस kichkandi का ये दोनों खून पी जाएंगे।
गुप्ता जी इस बार बाबा हमें जंगली छछूंदर बोल रहे हैं। अरे मिश्रा जी बाबा हमारी तारीफ कर रहे हैं, तुम समझते क्यों नहीं हो? चुप बैठो। बाबा मुच्छर सिंह की समस्या गुप्ता जी और मिश्रा जी को बताते हैं कि किस प्रकार से पूरा गांव वाले kichkandi से परेशान हैं।
गुप्ता जी और मिश्रा जी kichkandi का अंत करके इन लोगों की समस्या दूर करो।
ठीक है बाबा, मैं और मिश्रा जी उसका अंत जरूर करेंगे। बाबा गुप्ता जी और मिश्रा जी को चमत्कारी शस्त्र देकर मुच्छर सिंह के साथ जाने को आदेश देते हैं। उधर गांव के लोग सब डरे हुए रहते हैं कि आज रात kichkandi किसे मारेगी। kichkandi से बचने के लिए सभी लोग शाम होते ही अपने घर में सो जाते हैं। रात के एक बजते ही एक बच्चे को जोर की आती है, इसलिए बच्चे की नींद टूट जाती है। पापा पापा उठो, मुझे जोर की आई है, पापा उठो। बच्चे की आवाज सुनकर उसके पापा उठ जाते हैं।
अरे क्या हुआ, क्यों इतनी रात में चिल्ला रहे हो?
पापा मुझे जोर की आई है, मेरे साथ नहर चलो।
अरे तुम इतनी ज्यादा क्यों खाते हो जिसके चलते रात में जोर की लगती है? चलो अब नहर के पास।
बच्चे को टॉयलेट कराने के लिए उसके पापा नहर की तरफ जाने लगते हैं।
हे भगवान, कहीं kichkandi ना दिख जाए, वरना मारे जाएंगे।
बच्चे को टॉयलेट ले जाते समय उसे रास्ते में एक बाइक दिखाई पड़ती है जो इन दोनों के पास आ रही होती है।
लगता है कोई इधर ही आ रहा है, लेकिन कौन हो सकता है इतनी रात में?
बाइक जैसे ही उन दोनों के नज़दीक आता है तो वह देखता है कि बाइक चलाने वाला कोई नहीं है। बाइक में कोई इंसान को ना देखकर बाप बेटा की हालत खराब हो जाती है।
बेटा नहर आ गया है, जाओ जल्दी टॉयलेट करके आओ, तब तक मैं यहीं पर हूँ।
बच्चा टॉयलेट करने के लिए चला जाता है, लेकिन उसका पापा को बहुत डर लग रहा था।
हे भगवान, हमारी रक्षा करना, कहीं kichkandi हमारे पास ना आ जाए।
कुछ समय बीतने के बाद वह बच्चा वापस आ जाता है।
पापा चलिए घर, वरना kichkandi आ जाएगी।
हाँ हाँ चलो चलो, जल्दी चलो।
दोनों जल्दी जल्दी अपने घर जाने लगते हैं, लेकिन उसे क्या पता kichkandi सब देख रही थी। तभी kichkandi के हंसने की आवाज़ दोनों को सुनाई पड़ती है।
पापा रुको, आगे कोई है।
बच्चे की बात सुनकर उसके पिता ध्यान से आगे देखते हैं तो उसे kichkandi दिखाई पड़ती है।
बेटा आगे kichkandi है, भागो यहाँ से।
बाप और बेटा अपनी जान बचाने के लिए kichkandi से दूर भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन kichkandi दोनों का पीछा करने लगती है। kichkandi से बचने के लिए बाप और बेटा भागते भागते थक जाते हैं और बाप वहीं नीचे गिर जाता है।
पापा उठो, kichkandi इधर ही आ रही है।
बेटा मैं आगे नहीं जा पाऊंगा, तुम जाओ यहाँ से।
नहीं पापा, मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊंगा।
तुम जाओ यहाँ से, जाओ।
बाप के कई बार बोलने पर बेटा वहां से भाग जाता है और इधर kichkandi उस व्यक्ति के पास आ जाती है।
আমাকে কে মারেছে তারা নাম বল।
kichkandi मुझे छोड़ दो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है?
আমাকে কে মারেছে তারা নাম বল।
kichkandi की बात वह शख्स समझ नहीं पाता है।
kichkandi तुम क्या बोल रही हो, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, मुझे छोड़ दो।
kichkandi का जवाब नहीं मिलने पर वह उस व्यक्ति को मार देती है।
আমাকে কে মারেছে তারা নাম বল।
तो दोस्तों, kichkandi उस शख्स से क्या पूछ रही थी, आपको कुछ समझ में आया क्या? यदि समझ में आ गया है तो कमेंट में बताएं, और वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। तो मिलते हैं kichkandi के पार्ट टू में।